Khelo India University Games में पार्टिसिपेट करने के लिए सबसे पहले ट्वेल्थ क्लियर होने के बाद किसी कॉलेज, यूनिवर्सिटी, किसी कोर्स में एडमिशन होना ज़रूरी होता है जो आप कोर्स करना चाहते हैं। इस वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखें। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई और वीडियो नहीं देखनी पड़ेगी। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को भी कर दें लाइक। चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। चलिए शुरू करते हैं। फिर इस स्टेप के बाद आता है स्पोर्ट्स का टॉपिक, जिसमें हमें सबसे पहले AIU association of Indian university के द्वारा all India inter university championship हर पर्टिकुलर स्पोर्ट्स का होता है जिसे पार्टिसिपेट करना पड़ता है। और इसमें हम कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, इसका क्या प्रोसेस होता है। सबसे पहले हम जिस कॉलेज या यूनिवर्सिटी से स्टडी करते हैं वहाँ से एक अपने स्पोर्ट्स का ट्रायल होता है जिसे हमें क्लियर करना पड़ता है। फिर इसके बाद आप जिस यूनिवर्सिटी से हैं उस यूनिवर्सिटी से जितने भी एफिलेटेड कॉलेज होंगे उन सभी कॉलेज से selected player team main campus में एक ट्रायल होगा यूनिवर्सिटी का टीम बनाने के लिए, और जो लोग उसमें सेलेक्ट होंगे वो लोग जाएंगे AIU all India inter university championship में पार्टिसिपेट करने के लिए। कुछ स्पोर्ट्स का जोन वाइज भी मैच होता है। और फिर इसके बाद अगर AIU में आप अपने स्पोर्ट्स में अपने इवेंट कैटेगरी में टॉप पोजीशन में सेलेक्ट होते हैं, जैसे टॉप एट, टॉप सिक्सटीन अपने स्पोर्ट्स के डिमांड के हिसाब से, तब आप Khelo India University Games के लिए क्वालिफाई करते हैं। AIU में टॉप पोजीशन आने पर Khelo India University Games में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Like, comment, share and subscribe करना ना भूलें। ओके।